Delight IAS में मैं कीवी सिंह आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी की preparation अच्छे से चल रही होगी। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे यहाँ जो Top 500 सीरीज़ चल रही है उसमें ये Polity का पार्ट 4 है। I hope आपने जो पिछली वीडियोस हैं ज्योग्राफी और Polity दोनों की ही देखी होंगी। दोनों दो सब्जेक्ट हमारे यहाँ साथ में चल रहे हैं, एक ज्योग्राफी और Polity, दोनों के ही तीन-तीन वीडियोस आ चुके हैं, आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। ठीक है, आज हम Polity का चौथा वीडियो देखेंगे। तो आज ये देखते हैं इसके सबसे पहले क्वेश्चन को। सबसे पहला सवाल है कि भारत का संविधान अल्पसंख्यकों के लिए निम्नलिखित में से कौन से संरक्षण प्रदान करता है? पहला, भारत के क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों के किसी भी वर्ग को अपनी एक अलग भाषा, लिपि, संस्कृति को संरक्षित करने का अधिकार है। दूसरा, सभी अल्पसंख्यकों, चाहे वह धर्म या भाषा के आधार पर हो, अपनी पसंद के शिक्षण संस्था की स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार है। उसके बाद अगला है कि राष्ट्रपति द्वारा भाषाई अल्पसंख्यकों के आधार पर हम ये देखेंगे कि के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति की गई है। ठीक है, तो इसमें से हमें ये बताना है कि सही कौन सा है। तो इसमें से हम सही देखेंगे, इसमें से सही है डी ऑप्शन। ठीक है, आ, एक मिनट मैं पेन का चेंज करती हूँ। डी यानी कि 1 2 3 ये ठीक है। ठीक है, ये सही है। इसमें ये है कि देखिए अल्पसंख्यकों के बारे में हमारा संविधान क्या कहता है, जो अनुच्छेद 29 है ना, वह अल्पसंख्यकों के हितों से संरक्षित है। इसमें उसके संरक्षण से संबंधित चीज़ें बताई गई हैं। इसके अनुसार भारत के राज्य क्षेत्र या उसके किसी भी भाग के निवासी के अनुभाग को अपनी विशेष भाषा, लिपि, संस्कृति बनाए रखने का अधिकार होगा। और अनुच्छेद 30 में क्या कहा गया है, यह शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन के लिए अल्पसंख्यकों के अधिकार से संबंधित है। इसमें यह कहा गया है कि धर्म या भाषा के आधार पर सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन का अधिकार है। और अनुच्छेद जो 350 ए है वो ये कहता है, जैसे जो इसका तीसरा ऑप्शन था कि भाषाई अल्पसंख्यकों के लिए एक विशेष अधिकारी की नियुक्ति की जाएगी जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लोकसभा और राज्यसभाओं में क्रमशः राष्ट्रपति और राज्यपाल के चुनने की चुनाव की तिथि निर्धारित करते हैं। दूसरा, संविधान निर्दिष्ट करता है कि सरकार, नई सरकार के गठन के भीतर ही अध्यक्ष का चुनाव किया जाए और आमतौर पे अध्यक्ष सत्ताधारी दल का होता है। ठीक है, इसके बारे में हम देखेंगे तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, इसमें ऑप्शन सी सही है। इसका मतलब है 1 और 3, ये वाला ऑप्शन इसमें सही है। ठीक है, इसमें हमने ये देखा कि जो संविधान है वह राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के नियंत्रक और महालेखक परीक्षक के साथ साथ अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जैसे पदों को निर्दिष्ट करता है। लोकसभा के लिए अनुच्छेद 93 और राज्य विधानसभाओं के लिए अनुच्छेद 178 में ये कहा गया है कि ये सदन जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपने सदनों के सदस्यों, दो सदस्यों को अध्यक्ष और उपाध्यक्ष नियुक्त करें। संविधान इन चुनावों के लिए ना कोई समय सीमा निर्धारित करता है, ना ही कोई प्रक्रिया निर्दिष्ट है। इन चुनावों को कैसे आयोजित किया जाए, इनका निर्धारण करने के लिए किस क्या किया जाए, ये विधायिकाओं पर छोड़ दिया गया है। लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में राष्ट्रपति और राज्यपाल के अध्यक्ष के चुनाव की भी एक नीति निर्धारित होती है। संबंधित सदनों के विधायक इन पदों में आपस में से ही किसी एक को चुनने का मतदान देते हैं। आमतौर पर जो अध्यक्ष होता है वह सत्ता पक्ष का होता है और लोकसभा का जो उपाध्यक्ष होता है वह विपक्ष का होता है, लेकिन पिछले कई वर्षों में हम देखेंगे कि स्थिति कुछ भिन्न रही है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में, ठीक है। भूल जाने का अधिकार के संबंध में आप निम्नलिखित में से किन कथनों पर विचार कीजिए। पहला, भूल जाने का अधिकार सार्वजनिक पहुंच से दूर रखे गए व्यक्ति के बारे में जानकारी प्राप्त करने का अधिकार है। दूसरा, इस अधिकार का समर्थन करने वाला तर्क यह है कि व्यक्तियों को पिछले पिछले आचरण के लिए हमेशा के लिए कलंकित नहीं किया जा सकता है। तीसरा, सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के तहत निजता के अधिकार के दायरे में के नाते भुलाए जाने के अधिकार को मान्यता दी है। और चौथा, भूल जाने का जो अधिकार है वह युक्तियुक्त प्रतिबंधों के अधीन है। इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, हम इसके बारे में एक बार देखेंगे। तो इसमें ऑप्शन जो डी है, यानी कि वन टू थ्री फोर, ये चारों चीज़ें इसमें सही हैं, ठीक है। जो देखिए भूल जाने का जो अधिकार है वह आम तौर पे सार्वजनिक पहुंच से दूर रखे गए व्यक्ति के बारे में जानकारी प्राप्त करने का अधिकार है। इसमें समर्थकों का तर्क है कि व्यक्तियों को अपने जीवन के विकास को स्वायत्त तरीके से जीने के लिए निर्धारित करने के लिए सक्षम होना चाहिए। पिछले आधार आचरण के आधार पर व्यक्ति का किस प्रकार का आचार विचार रहा है उसके आधार पर हम व्यक्तियों को हमेशा एक तरीके से कैटेगराइज नहीं कर सकते या कलंकित नहीं कर सकते कि जिसका हमेशा से बुरा व्यवहार रहा है वह हमेशा रहेगा, ठीक है। 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने के तहत में संविधान के तहत निजता के अधिकार में विशेष रूप से जो गोपनीय जो जो चीज़ें होती हैं, जो सूचना होती हैं, उसके दायरे में भुलाए जाने के अधिकार को मान्यता दी है। कब दी है? 2017 में। इसका इसमें यह है कि यदि कोई ये, अगर कोई वर्चुअल स्पेस से व्यक्तिगत डेटा को हटाना चाहता है तो उसका सम्मान किया जाना चाहिए। हालांकि भुलाए जाने का अधिकार मुक्त भाषण जैसे प्रतिकारी अधिकारों के आधार पर युक्तियुक्त प्रतिबंधों के अधीन है, मतलब वहाँ पे नहीं वैलिड होता है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, भारत के संविधान के अनुच्छेद नाइनटीन वन ए में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? पहला, भारत के पूरे क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से घूमना। दूसरा, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तीसरा, शांति से और बिना हथियारों के इकट्ठा होना, चौथा संपत्ति का अधिग्रहण व निपटान। इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? हम देखेंगे तो इसमें ऑप्शन बी जो सही है, यानी कि वन टू थ्री ये सही है। ठीक है, इसमें बताया गया है कि देखिए जो भारत का संविधान का अनुच्छेद उन्नीस ए है वो मूल अधिकारों में से आता है और यह स्वतंत्र स्वतंत्रता का अधिकार है, ये छह स्वतंत्रता की गारंटी देता है। पहला, वाक स्वतंत्रता और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्वक और निरायुध सम्मेलन की स्वतंत्रता, संगम या संघ बनाने की स्वतंत्रता, भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र अबाध संचरण की स्वतंत्रता, भारत के राज्य क्षेत्र में निवास कहीं पर भी भाग बसने की और वहाँ निवास करने की स्वतंत्रता और किसी भी प्रकार की जीविका, व्यापार और कारोबार करने की स्वतंत्रता। देखिए जो पहला था ना, जब मतलब इसमें हम देखेंगे कि 1978 में जब बयालीसवां संशोधन किया गया था, उसमें इसमें एक और क्लॉज था, यानी कि एफ भी था, जिसमें जो हमारा चौथा ऑप्शन है संपत्ति का अधिकरण, इसकी भी स्वतंत्रता दी गई थी। ठीक है, इसमें संपत्ति रखने और स्वतंत्र हासिल करने की भी स्वतंत्रता प्रदान की गई थी, जिसे बयालीसवें संशोधन 1978 में हटा दिया गया है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, यह है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19(2 के तहत विधायिका निम्नलिखित किस कारण अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर कुछ प्रतिबंध लगा सकती है। पहला, राज्य की सुरक्षा, दूसरा, विदेशी राज्यों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध, तीसरा, न्यायालय की अवमानना, चौथा, अपराध के लिए उकसाना। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है? इसमें ऑप्शन डी सही है, यानी कि वन टू थ्री, यानी कि इन चारों के तहत संविधान के तहत हम देख सकते हैं कि विधायिका कुछ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध लगा सकती है। ठीक है, यह है, ये वाक स्वतंत्रता में प्रतिबंध लगाने के लिए सक्षम है विधायिका। ठीक है, क्यों? राज्य की सुरक्षा हो, अगर विदेशी राज्यों के साथ, के साथ महत्वपूर्ण संबंध या किसी भी प्रकार के संबंध में किसी भी प्रकार की भाषा का प्रयोग लोग अलग तरीके से करें तो वहाँ पे हो सकता है। लोक व्यवस्था के आधार पर शालीनता, न्याय, नैतिकता के आधार पर न्यायालय की अवमानना पे भी वाक प्रतिबंध यानी की स्वतंत्रता पे आप प्रतिबंध लग सकते हैं। इसके साथ साथ मानहानि के लिए किसी को अपनी वाणी से, अपने शब्दों से अपराध के लिए उकसाना, इन सब चीज़ों पर प्रतिबंध लगा सकती है। इसके साथ साथ किसी भी प्रकार के ऐसे भाषण या ऐसे शब्दों का प्रयोग करने से पे भी रोक लगाती है जिससे भारत की स्वतंत्रता और संप्रभुता पर भी खतरा हो। इस तरीके की चीज़ों पर भी हम देखते हैं कि रोक लगी होती है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, वो क्या है? सिक्सटी नाइन संवैधानिक संशोधन अधिनियम किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन है राष्ट्रीय राजधानी राज्य क्षेत्र दिल्ली के लिए सरकार का प्रतिनिधि रूप से प्रदान करना, दूसरा दल बदल के आधार पर निहित घोषित करना, तीसरा सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा और संरक्षण प्रदान करना, और चौथा नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा प्रदान करना। इसमें से सही ऑप्शन कौन सा है? तो इसमें जो ऑप्शन ए है, यानी कि जो राष्ट्रीय राजधानी वाला ऑप्शन है वो सही है। ठीक है, 69 जो संविधान संशोधन है वह 1991 में पारित हुआ था, जिसके माध्यम से अनुच्छेद two nine two thirty nine double A को संविधान में जोड़ा गया था। ठीक है, इस संशोधन में राष्ट्रीय राज्य क्षेत्र दिल्ली के लिए सरकार एक प्रतिनिधि के रूप की कल्पना करता है, जो तब तक केवल दिल्ली प्रशासन के रूप में जाना जाता था, जिसमें अधिकारी सीधे लेफ्टिनेंट गवर्नर जो वहाँ पे माने जाते हैं उनको रिपोर्ट करता है। और जब 1991 में जो संवैधानिक संशोधन पारित होने के बाद क्या हुआ है कि दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी शासन अधिनियम लागू किया गया है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन जो है उसके बारे में क्या है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, संविधान में संघीय संतुलन को अनिवार्य बनाया गया है, जिसमें राज्य सरकारों को एक निश्चित आवश्यक स्वतंत्र आश्वासन दिया गया है। दूसरा ऑप्शन, संतुलित संघीय ढांचा अनिवार्य करता है कि राज्यों को उन मामलों में सम, के संबंध में केंद्र सरकार के किसी भी अवांछित हस्तक्षेप के बिना स्वतंत्रता प्राप्त हो जो विशेष रूप से राज्य के अधिकार क्षेत्र में आती है। इसमें से हमें क्या बताना है कि कौन से कथन सही हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन सी एक और दो, ये दोनों कथन सही हैं। ठीक है, दिल्ली बनाम भारत संघ के फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि संविधान ने संघीय संतुलन को अनिवार्य बनाया है, जिसमें राज्य सरकारों को एक निश्चित आवश्यक स्वतंत्रता प्रदान करने का आश्वासन दिया गया है। ठीक है, संतुलित संघीय ढांचा जो है वह यह अनिवार्य करता है कि संघ सभी शक्तियों को हथियाना नहीं को नहीं चाहता है और राज्य को उन मामलों के संबंध में केंद्र सरकार के किसी भी अवांछित हस्तक्षेप के बिना स्वतंत्रता प्राप्त है जो विशेष रूप से उनके क्षेत्र में आते हैं। ठीक है, तो ये दोनों भी जो ऑप्शन है वह सही हैं। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट, वो है धन विधेयक से रिलेटेड। धन विधेयक से संबंधित निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान है? पहला, किसी भी कर का अधिरोपण, उन्मूलन, छूट, परिवर्तन या विनिमयन। दूसरा, भारत की संचित निधि में धन का विनियोग। तीसरा, स्थानीय प्राधिकरण द्वारा स्थानीय उद्देश्य के लिए जुर्माना लगाना। इसमें हमें क्या बताना है? इसमें हमें ये बताना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो इसका ऑप्शन बी यानी कि एक और दो ये सही है। देखिए, जो धन विधेयक होता है उसमें धन विधेयक में किसी भी प्रकार के कर का अधिरोपण, उन्मूलन, छूट, परिवर्तन या विनिमय शामिल होता है, लेकिन स्थानीय कर लगाना धन विधेयक के दायरे में नहीं आता है। केंद्र सरकार द्वारा पैसे उधार लेने का नियमन भी इसी दायरे में आता है। भारत की संचित निधि या आकस्मिकता निधि का भुगतान या उसका आहरण भी इस विधेयक के अंतर्गत आता है। देखिए, धन विधेयक एक तरीके से एक वित्त विधेयक होता है। ठीक है, समानता जो भी वित्त विधेयक होते हैं वह राजस्व या वैसे संबंधित होते हैं, लेकिन कौन सा विधेयक धन विधेयक होगा, मतलब कौन सा वित्त विधेयक धन विधेयक होगा, यह केवल लोकसभा अध्यक्ष ही प्रमाणित करते हैं। और संविधान के अनुच्छेद 110 एक के का से लेके छह तक जितने भी विधेयक का संबंध है वह धन विधेयकों से है, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट बात है धन विधेयक में कि यह केवल लोकसभा में ही पेश किया जाता है, इसमें राज्यसभा का हस्तक्षेप नहीं होता है, ठीक है। राज्यसभा इसमें कोई संशोधन नहीं कर सकता, केवल आपको संशोधन के लिए कोई प्रस्ताव दे सकता है। और इसके साथ साथ धन विधेयक राष्ट्रपति को पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाया जा सकता है। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति की अनुमति, मतलब एक तरीके से राष्ट्रपति की अनुमति से ही पेश होता है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा समाजवाद का भारतीय रूप नहीं है? नेहरूवादी समाजवाद, लोकतांत्रिक समाजवाद, अतिवादी समाजवाद या समूह समुदायवादी समाजवाद। इसके बारे में हम देखेंगे तो इसका ऑप्शन जो डी है, समुदायवादी समाजवाद, इसका सही ऑप्शन है, ठीक है। भारत में समाजवाद एक राजनीतिक आंदोलन है जिसकी स्थापना बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में औपनिवेशिक शासन से भारतीय स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए व्यापक आंदोलन के एक रूप में की गई थी। हालांकि भारतीय राजनीति पर इसका एक शक्तिशाली प्रभाव है, जिसमें कई राष्ट्रीय और क्षेत्रीय दल लोकतांत्रिक समाजवाद का समर्थन भी करते हैं। रूसी क्रांति के बाद भारत में छोटे समाजवादी क्रांतिकारी समूहों का उदय हुआ था, जैसे कि भारतीय जो कम्युनिस्ट पार्टी थी उसकी स्थापना 1925 में हुई थी, लेकिन विचारधारा के रूप में समाजवाद को जवाहरलाल नेहरू जैसे जब नेताओं ने समर्थन दिया तब यह एक राष्ट्रव्यापी समर्थन इसे प्राप्त हुआ था। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्राकलन समिति संसद की एक तदर्थ समिति है। दूसरा, रेलवे संबंधी समिति संबंधी समिति जितनी भी है वह स्थायी समिति है। तीसरा, रेलवे कन्वेंशन पर समिति संसद की एक स्थायी समिति है। इसमें हमें क्या बताना है कि कौन से कथन सही हैं, तो इसका ऑप्शन बी यानी जो केवल दूसरा ऑप्शन है वह सही है, ठीक है। संसदीय जो समितियां होती हैं वह दो प्रकार की होती हैं, स्थायी समिति और तदर्थ समिति, ठीक है। तदर्थ समितियों को समय समय पर नियुक्त किया जाता है और इनको आवश्यकता पड़ने पर बनाया जाता है, लेकिन जो स्थायी समितियां होती हैं वह हमेशा से बनी रहती हैं, जैसे कि प्राकलन समिति या वित्तीय जो स्थिति है या जो वित्तीय जो स्थायी समिति है ये एक तरीके से, जिसमें तीस सदस्य होते हैं जिन्हें लोकसभा द्वारा अपने सदस्यों में से चुना जाता है, ठीक है। और इसमें ना राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। इन सदस्यों का जो कार्यकाल होता है वह एक वर्ष तक होता है और प्रत्येक वर्ष मई में समिति का कार्यकाल प्रारंभ होता है और तीस अप्रैल को समाप्त किया जाता है। समिति के जो उपाध्यक्ष होते हैं वह लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, ठीक है। और प्राकलन समिति के प्रतिवेदन पर सरकार सदन में बहस नहीं होती है, परंतु ये समिति अपना कार्य वर्ष भर करती हैं और अपना दृष्टिकोण जो होता है वह सदन के समक्ष रखती हैं, ठीक है। जो रेलवे संबंधी समिति है वह स्थायी समिति है और जो रेलवे कन्वेंशन कमेटी समिति है वह एक तदर्थ समिति है, ठीक है। इस तरीके से समितियां निर्धारित होती हैं। समितियां देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती हैं हमारे यहाँ, मतलब वित्तीय जो समितियां होती हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है इनका।
आज के वीडियो में देखिए ये दस सवाल हो चुके हैं, अब आगे ऐसे ही और आएंगे वीडियोस ज्योग्राफी और पॉलिटी दोनों के ही, ठीक है। तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए। आज के वीडियो में बस इतना ही। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए पीडीएफ के लिए। Thank you so much.